बढ़न को सुनना, इस भजन की एक एक लाइन सुनना अब ये जो भईया जिनमें अब जो शाया है ये सारे बुलंदावाज में कहेंगे बाबा से कि बाबा अब फूरू जेव में रख लो भईयो इस भजन को अच्छे से गाना, दिल से गाना सब की अर्जी पूरी होगी, यह मेरी गैरेंटी है, जिसके जैसे भाव होंगे, बाबा उसको वैसा अशिर्वाद जरूर देंगे, कहना, कि बाबा, बुलो हारा हूं बाबा, और अरे जीतूंगा एक दिन, बाबा दुनिया से सुना, तेरे दर्मार में जो हार कराता है, वो कभी खाली हाथ नहीं जाता, मैं भी बच्चा बनकर आया हूं, दुनिया की ठोकरे खा कर आया हूं, मुझे विश्वा से आज हार कर आया हूं, लेकिन जीत कर जाओंगा, अरे हारा हूं बाबा, पर तुझ में, और बाबा, जीतूंगा एक दिन, मेरा दिल ये, बाबा बस, मेरे मा जी बन जाओं, मेरी लाव चला जाओं, बेटे को बाबा शां, तुम गले लगा जाओं, सारे गया दो, हारा हूं बाबा, हाँ, जीतूंगा एक दिन, कौन-कौन हार कर आया है, और उसको भरोसा है कि मैं जीत कर जाओंगा, इस बजन में तो हाथ उठाना पड़ेगा, जो जितने लंबे हाथ उठाएगा, तरक्य में उतना जल्दी उपर जाएगा, जितनी माता है भेने, सरदी लग रही है, ताली बजाओ, घरमी लगने लग जाएगी सेवा में कहना, बोलो हारा हूँ बाबा, पर तुझ पे वरोसा है, जीतूँगा एक दिल, मेरा दिल ये कहता है, हारा हूँ बाबा, पर तुझ पे वरोसा है, अरे जीतूँगा एक दिल, मेरा दिल ये कहता है, हारा हूँ बाबा, पर तुझ पे वरोसा है, अरे जीतूँगा एक दिल, मेरा दिल ये कहता है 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 और मामा जी का डांस देखकर भी ऐसा लगा गोविन्दा भी फेले वहिया इतना अच्छा नाच रहें एक बार सब देखना देखोए मामा जी को लगन लगिये इसलिए नाच रहें क्योंकि इसके दरवार में जो नाच लेता है उसे दुनिया में किसी के सामने नाचने की जरवत अब मामा जी भांजी की बात माननी पड़ेगे गोविन्दा वाला नाचना बोलो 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 हारा हूँ बाबा पर तुझ में वरोसा है जी तूंगा एक दिन मेरा दिल ये कहता है अब सुनो जो हाजरी लगा रहे हैं भाईया लोग एक आद भजन के बाद होली मनाएंगे अभी बैट जाओ अभी सुनना है भजन अब सुनो महाभारत काल द्वापरियुक में हुआ सब को मालूम है जोर से बोलो सब को मालूम है पाँच पांडव थे महाभारत में पालूम है पाँच पांडवों में से एक थे भीम कौन थे भीम के पुत्र थे घटोत कच कौन थे मैं थोड़ा उचा सुनती हूँ कौन थे और घटोत कच के पुत्र थे बरबरिक कौन थे बला बरबरिक सरकार की अब सुनो जब बरबरिक 14 साल क्यों है महादेव की कठिन तपस्य करी महादेव से तीन बाण हासिल करें बोलो तीन बाण धारी की जब तीन बाण हासिल करें अपनी मा को आके बोले मा मैं भी महाभारत की लड़ाई लड़ने जाता हूं मा बोली 14 साल का बालक महाभारत की लड़ाई कैसे लड़ेगा हट करने लग गए नहीं मा मैं भी महाभारत की लड़ाई लड़ूंगा मा बोली जा बेटा लड़ना लेकिन उसकी दरफ से लड़ना जो हारे किसकी दरफ से लड़ना जो हारे अब सबको मालूम था पांडव पांच है लेकिन उनके साथ स्वयम कृष्ण भगवान है और कौरव चाहे सो है उनके पास पूरी नारायनी सेना है पर वो जीत नहीं सकते क्योंकि बुराई की जीत कभी भगवान नहीं होने दी कृष्ण भगवान ब्रामण का वेश धारण करके बरबरिक की परिक्षा लेने आए बरबरिक से बोले 14 साल का पालक कैसे महाभारत की लड़ाई लड़ेगा बरबरिक बोले स्वामी जो परिक्षा लेनी है लेलो गोविंद बोले बरबरिक अपना शीष काट के मेरे चरणों म जै हो बोवित खुश हो गए कृष्ण भगवान ने बोला है बरवरी तू कल्यूग में मेरे नाम से जाना जाएगा बोलो शाम प्यारे की जैसे जैसे कल्यूग बढ़ता जाएगा तेरा प्रभाव कल्यूग में बढ़ता जाएगा बोलो हारे के सहारे की जो हार कराएगा वो कभी खाली हाथ नहीं जाएगा आज तक नहीं हुआ बाबा को वरदान है अब ताली बजाओ सारे कहना मेरे साथ में मिलता ना किनारा है अर जी तूंगा अर जी तूंगा अर तुझ पे भरोसा है अर जी तूंगा एक दिन मेरा दिली ये कहता है अर जार वों अर जार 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 ग्यार धो अर जार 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 कर्ड़िए जो जो प्रेमी सुन रहे है ये भी सुन लेगना कि इनके दरबार में जो आता है न कभी खालियात नहीं जाता ये तो आपको पता चल गया लेकिन मेरे बाबा की एखास बात है कि जो खुशी से या फिर गम में तो आसु इनके दरबार में बहा देता है न उसको जिन्दगी में कभी भी कही रोना नहीं पड़ता ऐसा कहते है जब जब प्रेमी कहीं पे कोई रो अरे आख के आशू से चलड को धोता है अरे अकसर तनहाई में तुछे पुकारे और बाबा नाजोर दिल पे चले बलो हारे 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 तुम हारे के साहारे शाहारे हारे कहना कि बाबा नहीं कुछ समझे अब मुझे क्या करूँ अरे याता नहीं कुछ समझे अब मुझे जो हार कराया है कहना हारे हारे बाबा हम तो तुम हारे के कहते हैं कि सैकडो गर्ज मंद मिलते हैं और काम के लोग तो चंद मिलते हैं और जब मुसिबत का समय आता है तो सभी के दरवाजे बंद मिलते हैं ये दरवाजा हमेशा खुला रहेगा क्योंकि हारे का सहारा बाबा शाम हारे का सहारा बाबा शाम हमारा कहना मिलकर बलो हारे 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 तुम हारे के सहारे शाम हारे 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 तुम हारे के सहारे जै हो ओ बलो शाम प्यारे जै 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 ओ स्कामरे अच्छा जब आज दिन में बाबा का दरबार सजरा होगा शिंगार हो रहा होगा तो यह जितने समीति वाले और जितने भाईयां आओंगे उनसे रहा नहीं जा रहा होगा कब किर्टन हो कब हम भजन सुनाएं कब बाबा का जोत आएं और कब हम किर्टन में आनंद लें जो जो इसको अपना बाब मानता है और खुद को इनका बच्चा मानता है वो मेरे साथ कहना क्या मेरी अखियां करें इंतजार सावरे अखियों करें इंतजार सावरे पल को का घय तयार सावरे अब बाबा बाबा पूछे कि तू खाटू क्यों नहीं आता मुझे खंडार में क्यों बुला लिया बाबा पूछ सकता है सफने में आके इतनी मेनद करी इतनी जिद करी हर कोई नहीं बुला सकता आप लोग किसमत वाले हो किसमत वाले मानते हो ताली बजाओ कौन-कौन किस घंकत्क शम्हस्ट वाले माब आया आपके गाओं मैं मैं जब आही मुझे लगा पता यह शाम प्रेमी होंगे हैं लेकर नुकराव भिछ ये शारिमी के कहते बाबा हमने आपको खंडार सफले बुलाया क्योंकि अरे खाटुमे तो बीड़ बहुत हैं नमबर नहीं अलगता खाटू में तो बीड़ बहुत है नमबर नहीं अलगता अरे जी भरकर हम देखना पाते जब भी बाबा सजिता आज भंडार बुलाया जित करके आज इतने सुन्दर लग रहे हो आज जी भरकर देखूंगा आओ जरा उठाओ बजाओ ताली सीधे सीधे हाथ उठाओ जी भरकर करूंगा पीदार सावरे और बल को का गए तयार सावरे बलो खाटू नरेश की